Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम category certificate यानी कि कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में बात करेंगे कि ये कितना पुराना होना चाहिए, अगर ज्यादा पुराना अपलोड हो गया तो क्या करना चाहिए, तो इसके बारे में हम पूरी चर्चा करेंगे। तो वैसे तो नीट का application form फिल करते समय बड़े ध्यान से फिल करना है, फिर भी फिल करते समय अगर कोई मिस्टेक हो गई तो आपको जरा भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। NTA द्वारा करेक्शन के लिए समय दिया जाएगा, करेक्शन करने के लिए जो भी आपसे मिस्टेक होगी उसको आप करेक्ट कर सकते हैं। अभी NTA ने करेक्शन विंडो का शेड्यूल जारी नहीं किया है, लेकिन इसके बारे में यह कहा गया है कि करेक्शन विंडो का शेड्यूल वेबसाइट पर बाद में सूचित कर दिया जाएगा। तो अगर आप किसी कैंडिडेट के application form में मिस्टेक हो गई है तो application form की जो डेट है वो ओवर होने के बाद करेक्शन विंडो ओपन होगा, तब इसको आप सही कर सकते हैं। करेक्शन विंडो के समय करेक्शन के लिए सभी फील्ड ओपन होते हैं, आप सभी फील्ड में करेक्शन कर सकते हैं। जब application form की डेट ओवर हो जाएगी उसके बाद करेक्शन विंडो स्टार्ट होगा, तब हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अब हम बात करते हैं कास्ट सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग हम बात करते हैं, क्योंकि इसमें काफी सारे कैंडिडेट को डाउट रहता है कि कितना पुराना होना चाहिए। अगर ज्यादा पुराना हो गया तो अगर अपलोड कर दिया तो फिर क्या होगा, ये डाउट सबसे ज्यादा बना रहता है। तो देखो, जनरल कैटेगरी का कोई सर्टिफिकेट अपलोड नहीं होता है, इस बात को हम सब जानते हैं। इसके बाद एससी एसटी का कास्ट सर्टिफिकेट एक ही बार बनता है, तो चाहे वो कितना भी पुराना हो उसको आपको अपलोड करना ही है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये तीन कैटेगरी में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जनरल, एससी, एसटी का कास्ट, इनमें तो आ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जनरल का तो कास्ट सर्टिफिकेट होता नहीं है, एससी एसटी का जो भी आपके पास है उसको अपलोड कर दें। अब रही बात ओबीसी की और ईडब्ल्यूएस की, तो ओबीसी के जो कैंडिडेट जिनका कास्ट सेंट्रल लिस्ट में ओबीसी में आता है वही ओबीसी फिल करें। जिनका स्टेट में तो ओबीसी में आता है लेकिन सेंट्रल में जनरल में आता है तो वो जनरली फिल करना है आपको। स्टेट के लिए बाद में जब आप स्टेट में admission के लिए अप्लाई करेंगे तब आप ओबीसी फिल कर देंगे, लेकिन अभी आपको यहां पर जनरल ही फिल करना है उन कैंडिडेट को जिनका सेंट्रल ओबीसी लिस्ट में नाम नहीं है। अब सेंट्रल ओबीसी लिस्ट में आप नाम कहां से चेक करेंगे, तो इसकी वेबसाइट है एनसीबीसी, N C B C dot nic dot in. तो इस पर आप जैसे ही विजिट करेंगे वहां पर सेंट्रल ओबीसी की एक लिस्ट है, उसमें आप अपनी कैटेगरी चेंज, अपने कैटेगरी चेक कर लें एक बार। अगर आपकी कास्ट उसमें आती है तो आप जन, ओबीसी फिल करें, अदरवाइज फिर जनरल फिल करें। दूसरा तरीका यह है कि आप अपने स्टेट की जो अथॉरिटी है जहां से सर्टिफिकेट बनता है वहां से पता कर लें कि आपकी कास्ट ओबीसी सेंट्रल लिस्ट में आती है। अगर वो आपको सर्टिफिकेट बना के देते हैं तो ये सर्टिफिकेट इसमें आपको ओबीसी एनसीएल फिल करना है। अब दूसरी बात, दूसरी बात यह है कि ओबीसी ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट फर्स्ट जनवरी 22 के बाद का बना हुआ होना चाहिए। NTA ने अलग से एक परफॉर्मा दिया है, ये परफॉर्मा ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट के लिए, हालांकि इसमें एससी एसटी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए भी परफॉर्मे दिए हुए हैं, लेकिन इसमें ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का भी परफॉर्मा दिया गया है। तो ये फर्स्ट जनवरी 2022 के बाद का बना होना चाहिए। अगर आप अभी नहीं बनवा सकते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इंफॉर्मेशन बुलेटिन में एक डिक्लेरेशन दिया हुआ है, जो ये आप देख रहे हैं डिक्लेरेशन ओबीसी का अलग दिया हुआ है, ईडब्ल्यूएस का अलग दिया हुआ है। ये डिक्लेरेशन आप एक व्हाइट पेज पर प्रिंट कर लें, इस पे फोटो लगा लें, इसको फिल कर लें, पेरेंट्स के सिग्नेचर करवा लें, अपने सिग्नेचर कर लें और इसको आप अपलोड कर सकते हैं। इसमें यही लिखा गया है कि मैं अभी फर्स्ट जनवरी 2022 के बाद ओबीसी या ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट नहीं बनवा सकता, तो मेरे को एग्जाम देने की परमिशन दी जाए, नीट 22 एग्जाम में बैठने दिया जाए, उसके बाद में admission के टाइम में मैं ये प्रोड्यूस कर दूंगा। तो इस प्रकार का आप डिक्लेरेशन दे सकते हैं अगर आपके पास में सर्टिफिकेट नहीं है या ज्यादा पुराना है तो आप ये दे सकते हैं इस प्रकार का डिक्लेरेशन। अगर किसी बच्चे ने, अगर किसी स्टूडेंट ने पुराना सर्टिफिकेट भी अपलोड कर दिया है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। admission के टाइम में 1 जनवरी 2022 के बाद का सर्टिफिकेट वो बनवा लें और उसमें admission ले लें। अगर उनका admission के टाइम में ये सर्टिफिकेट बनवा के चल सकता है, कोई ऐसी बात नहीं है अगर उन्होंने पुराना सर्टिफिकेट भी अपलोड कर दिया है तो, क्योंकि NTA पहले सर्टिफिकेट अपलोड नहीं करवाता था, इस बार से ही इन्होंने ये नया जो सर्टिफिकेट अपलोड का है वो इस बार से ही लागू किया है। इसके बाद जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं उनके पास में जो सर्टिफिकेट है पीडब्ल्यूडी का, वो सर्टिफिकेट अपलोड कर दें। उसके बाद admission के टाइम में जो 15 जगह जो हर एक स्टेट में बोर्ड है, उन बोर्ड के समक्ष वहाँ से उनको सर्टिफिकेट लेना ही होगा। तो अभी जो उनके पास में पीडब्ल्यूडी का सर्टिफिकेट है वो सर्टिफिकेट आप अपलोड कर दें। तो ये थी सर्टिफिकेट की जो डाउट थे वो सारे के सारे आपके मैं सोचता हूँ क्लियर हो चुके हैं। और जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी, जैसे ही कोई अपडेट आएगी, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है नीट के application form को लेके। आपने fees पेड की है तो आपको एग्जाम में बैठने का मौका जरूर दिया जाएगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।